Hello everyone, welcome back. मैं हूं नितिन सोनी और आज की इस क्लास में हम डिस्कस करेंगे ब्रेड क्रम्ब का कॉन्सेप्ट। सो बेसिकली आप सब लोगों को शायद पता भी होगा ब्रेड क्रम्ब कहाँ यूज़ होता है, कैसे यूज़ होता है, लेकिन शायद इसकी एक कहानी है जो शायद आप लोगों को ना पता हो। अगर आपको इसकी कहानी जो मैं बताने वाला हूँ अगर आपको पहले से ही पता हो तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कि ये आपको पहले से पता थी या नहीं। सो बेसिकली ब्रेड क्रम्ब का कॉन्सेप्ट एक कहानी से आया है। आपने सुना होगा हैंसल और ग्रेटल की एक कहानी थी जिसमें दो बच्चे होते हैं और उनकी एक स्टेप मदर होती है जो उनसे थोड़ी सी परेशान थी और वो उनको जंगल में छोड़ के आती है। लेकिन उसमें से जो एक बच्चा था बहुत ही समझदार था, तो उसने क्या किया, उसने एक पूरा ब्रेड अपने पास रख लिया और जैसे जैसे वो जंगल की ओर जा रहे थे और छोटे छोटे टुकड़े वो छोड़ता चला गया जिससे कि वो उनको फॉलो करके वापस आ पाए। तो इसी कहानी से ब्रेड क्रम्ब आया है और अब हम इसके कुछ एग्जाम्पल देखेंगे कि किस तरीके से हम ब्रेड क्रम्ब को यूज़ कर सकते हैं, क्या-क्या चीज़ें हमें इसमें ध्यान में रखनी चाहिए। तो मेरी स्क्रीन आपके साथ शेयर्ड है और यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने एक वेबसाइट खोली है डेल की। ब्रेड क्रम्ब का काम क्या है कि जैसे अभी कहानी से अगर हम इसको थोड़ा सा मैच करें कि जैसे वो बच्चा जंगल की तरफ गया, जिस रूट से वो गया उसी रूट से वो वापस भी आया। तो यहाँ पर भी वेबसाइट पे हम उसको वही दिखाना चाहते हैं यूज़र को। बेसिकली ब्रेड क्रम्ब जो यूज़ होते हैं बहुत ही बड़ी वेबसाइट में यूज़ होते हैं, वेब एप्लीकेशंस में यूज़ होते हैं। यहाँ पे डेल की वेबसाइट पे भी काफ़ी सारे पेजेस हैं, बहुत ज़्यादा ड्रिल डाउन्स हैं, तो यहाँ पर हम ब्रेड क्रम्स देख सकते हैं। यहाँ पर मैं जाता हूँ प्रोडक्ट में और मुझे यहाँ से वर्क स्टेशन पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ब्रेड क्रम्ब विजिबल है, लेकिन कुछ माइनर चीज़ें हमें जो ध्यान में रखनी है वो ये हैं कि जो भी मेरी करंट स्टेट है वो लिंक नहीं होगी, यानी कि उसके बाद मैं कहीं और नहीं जा रहा हूँ अभी। और वर्क स्टेशन में अगर मुझे कोई वर्क स्टेशन चूज़ करना है, लेट से मैं इस पर क्लिक करता हूँ, तो यहाँ पे आप देख सकते हो ब्रेड क्रम्ब मेरा और भी ज़्यादा बढ़ गया, यानी कि मेरा रूट और भी ज़्यादा बढ़ गया। आया हूँ, अब जिस रूट से मैं आया हूँ अगर उस, मुझे उसी से वापस जाना है तो यहाँ पे मैं क्लिक कर सकता हूँ। दोबारा वर्क स्टेशन देखने हैं, प्रोडक्ट देखने हैं तो प्रोडक्ट पे मैं क्लिक कर दूंगा। यहाँ पर मैं आ गया। और मैंने अपनी जर्नी कहाँ से शुरू की थी, मैंने अपनी जर्नी की थी शुरू घर से। तो ये मेरा घर है, यानी कि होम पेज से मैंने शुरू की थी। होम पेज पे ब्रेड क्रम्ब का कोई भी साइन नहीं होता है। अब बात आती है कि इसमें हमें क्या-क्या चीज़ें ध्यान में रखनी चाहिए। सो बेसिकली अभी जस्ट मैंने आपको एक फॉर्मेट दिखाया है जो इन्होंने यूज़ किया है, लेकिन ऐसा नहीं है कि ब्रेड क्रम्ब हम इसी तरीके से यूज़ कर सकते हैं। बहुत सारे पैटर्न्स होते हैं। जैसे कि एक स्टेट मैंने यहाँ पे डिफाइन की कि आप यहाँ पर लिंक जो होते हैं प्रीवियस सारे जितने भी आप नेविगेशन दिखाते हो वो सब लिंक होते हैं, लेकिन करंट स्टेट आपकी नॉर्मल स्टेट होती है। सो इसको डिज़ाइन में देखते हैं। आप इनको गूगल पे सर्च कर सकते हो ब्रेड क्रम्ब यूआई, तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारे एग्जाम्पल मिल जाते हैं और डिफरेंट डिफरेंट तरीके के डिज़ाइंस मिल जाते हैं। यहाँ पे आपका माइंड थोड़ा सा ओपन होता है कि एक सिंपल टेक्स्ट में ना यूज़ करके डिज़ाइन वाइज आप उसको कैसे यूज़ कर सकते हो, ये सारी चीज़ें यहाँ पर डिफाइन होती हैं। अब एक एग्जांपल मैं यहाँ पे खोलता हूँ, ब्रेड क्रम यूआई, ये वाला मैंने एग्जांपल यहाँ पे खोला। यहाँ पे आप देख सकते हो होम पेज को सिर्फ आइकन से डिनोट किया है और शॉप कार्ड इनके साथ भी आइकन लगाया है और करंट स्टेट को इन्होंने ब्लू में डिफाइन किया है। यानी कि अभी मैं चेकआउट वाले पेज पर हूँ तो यहाँ पर चेकआउट की सारी इन्फॉर्मेशन है। ऐसे ही बहुत सारे एग्जाम्पल आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। आप यहाँ पर देख सकते हो कि स्टेप्स में भी आप इनको यूज़ कर सकते हो। तो डिज़ाइन कुछ भी हो सकता है, लेकिन लॉजिक आपको आज इसमें पता चल गया होगा कि किस तरीके से हम ब्रेड क्रम यूज़ करते हैं और क्यों यूज़ करते हैं। बेसिकली बड़ी वेबसाइट जितनी भी होती हैं, एंटरप्राइज लेवल एप्लीकेशंस हो या सॉफ्टवेयर्स हो, उसमें ब्रेड क्रम आपको ज़्यादातर देखने को मिलेगा। सो अगर आप भी किसी ऐसी एप्लीकेशन पे काम करते हो, जस्ट कीप इन माइंड कि ब्रेड क्रम का यूज़ क्या होता है। और आपको ये क्लास कैसी लगी है आपको कमेंट में ज़रूर बताना है और आपके कोई भी सजेशंस हों प्लीज़ मुझे आप अपने सजेशंस भी देते रहिए। सो आई होप कि आपको ब्रेड क्रम से रिलेटेड ये स्टोरी काफ़ी पसंद आई हो और आपका कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो गया हो। अगर आपको ये क्लास पसंद आई है तो share ज़रूर करें इस क्लास को और सब्सक्राइब ज़रूर करें इस चैनल को। Thank you so much.